वाह, लाजवाब खुशखबरी, सेना को केंद्र सरकार का जबरदस्त तोहफा। और दोस्तों ये तोहफा मिला है Supreme Court के Action के बाद, यानी कि Supreme Court का Action लाया रंग। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों जवानों, केंद्रीय कर्मचारियों, भूतपूर्व सैनिकों तथा सभी पेंशनरों व फैमिली पेंशनरों से जुड़ी हुई प्रत्येक छोटी से छोटी ऑथेंटिकेटेड जानकारी देखने के लिए एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, कृपया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए दोस्तों देखते हैं पूरी खबर विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, उसी संदर्भ में आज इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो या प्रिंट मीडिया, हिंदी न्यूज़पेपर हो चाहे इंग्लिश न्यूज़पेपर, आज सभी न्यूज़पेपरों के मुख्य पृष्ठ पर इस खबर को प्राथमिकता दी गई है। और दोस्तों प्राथमिकता दी भी क्यों ना जाए, आखिर सत्रह साल की कानूनी लड़ाई के बाद ये फैसला आया है महिलाओं के हक में, यानी अब महिलाओं को, बेटियों को सेना में बराबरी का हक मिला है, स्थायी कमीशन का आदेश जारी हुआ है। दोस्तों टिप्पणियां कोई कैसी भी करे, लेकिन आप सभी इस बात से जरूर सहमत होंगे और सभी कहते हैं कि घर को लेडीज चलाती है। दोस्तों जब लेडीज घर को चला सकती है तो सेना में सेना को क्यों नहीं चला सकती, जरूर चला सकती है। और दोस्तों ये जो परमानेंट स्थायी कमीशन दिया गया है ये मिलेगा महिलाओं को आर्मी एयर डिफेंस में, सिग्नल में, इंजीनियरिंग में, आर्मी एविएशन में, इलेक्ट्रॉनिक एवं मैकेनिकल इंजीनियर यानी ईएमई में, आर्मी सर्विस कोर में, आर्मी ऑर्डिनेंस कोर में, इंटेलिजेंस कोर में, जज एंड एडवोकेट जनरल और सैन्य शिक्षा कोर में, जबकि सेना चिकित्सा कोर और डेंटल कोर में पहले से ही परमानेंट कमीशन मिलने का प्रावधान है। दोस्तों शॉर्ट सर्विस कमीशन के तहत महिलाओं को पहले पांच वर्ष के लिए लिया जाता था, जिसे बढ़ाकर चौदह वर्ष तक किया जा सकता था, लेकिन वो सर्विस 20 साल से कम रह जाती थी, इसलिए उनको पेंशन नहीं मिलती थी। अब परमानेंट कमीशन मिलने के बाद जब महिलाएं 20 साल या उससे अधिक सर्विस करेंगी तो उन्हें पेंशन का भी लाभ मिलेगा। तो दोस्तों ये थी खबर, और ये महिलाओं के संघर्ष की जीत है और वो इसके हकदार हैं, उनको इनका हक मिलना चाहिए। आशा करता हूं दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। JAI HIND, JAI BHARAT.